कम बजट में 32 इंच का टीवी देख रहे हैं, आ जाइए दिखा दूंगा। लेकिन टीवी खरीदने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको जरूर ध्यान में रखने चाहिए। जब भी आप टीवी खरीदने जाएंगे मार्केट में मोस्टली आपको दो पैनल वाले टीवी देखने को मिलेंगे। एक है वीए पैनल और दूसरा है आईपीएस पैनल। वीए पैनल वाले टीवी में आपको ब्लैक्स ज्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। जब आप इस टीवी के बिल्कुल सामने बैठे होते हैं उस समय आपको वीए पैनल वाले टीवी का बेस्ट एक्सपीरियंस मिलता है, लेकिन जब आप किसी एंगल या साइड में बैठकर इस टीवी को देख रहे होते हैं तब आपको कलर्स में थोड़ा ड्रॉप नजर आ सकता है। वीए पैनल वाले टीवी डार्क रूम में ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन यदि आपके रूम में डायरेक्ट सनलाइट आता है या आपका रूम ज्यादा ब्राइट है, ऐसे में आपको एक आईपीएस पैनल वाला टीवी कंसिडर करना चाहिए। इस कैटेगरी के टीवी में आपको मिनिमम 150 निट्स की ब्राइटनेस जरूर मिलनी चाहिए और यदि एचडीआर यानी हाई डायनेमिक रेंज का सपोर्ट मिले तो बहुत अच्छा है। अक्सर टीवी खरीदते समय हमारा प्राइमरी फोकस टीवी की पिक्चर क्वालिटी पे होता है, लेकिन चूंकि ये बजट टीवी है इसलिए हमें टीवी की पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ ऑडियो क्वालिटी पे भी ध्यान देना है, क्योंकि ज्यादातर लोग ऐसे टीवीज में अलग से साउंड बार नहीं लगाने वाले हैं। इस बात को हम भी समझते हैं और इसलिए हम जो भी टीवी रिकमेंड करने वाले हैं उसमें टीवी की ऑडियो क्वालिटी और पिक्चर क्वालिटी दोनों को प्रायोरिटी दी गई है। best 32 inch tv की हमारी लिस्ट में नंबर 5 पे आता है एमआई का ये टीवी। ना के बराबर बेजल्स मिलते हैं, आप इसे बेजल लेस डिजाइन कह सकते हैं। इन शॉर्ट एक अच्छी लुक देखने को मिलती है। इस टीवी के अंदर आपको आईपीएस पैनल मिलता है और इसकी पीक ब्राइटनेस आती है अप्रॉक्स 170 निट्स। इसमें आपको Xiaomi का विविड पिक्चर इंजन देखने को मिलता है और ये 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस में आपको दो HDMI ports मिलते हैं, जिनमें से एक ARC port है। इसके अलावा दो USB port, Ethernet port, dual band WiFi और ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट मिलता है। Coming to the audio part of this TV, इस टीवी में आपको 20 वाट के स्पीकर्स मिलते हैं जो डॉल्बी ऑडियो और DTS HD को सपोर्ट करते हैं, जिनसे आपको ठीक ठाक ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। अब बढ़ते हैं सॉफ्टवेयर की ओर। ये एक एंड्रॉइड टीवी है जो पैचवॉल के साथ आता है। इसके अलावा इसमें आपको auto low latency mode, Google Assistant और क्रोमकास्ट का भी सपोर्ट मिलता है। पिक्चर क्वालिटी की बात की जाए तो 170 निट्स के साथ आपको HD channel की परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है। विविड पिक्चर इंजन की वजह से कलर थोड़े पॉप आउट होते हुए दिखते हैं जो अच्छे लगते हैं। MI के इस टीवी पे आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है और ये TV 1 GB RAM and 8 GB storage के साथ आता है, जिसे आप इस समय खरीद पाएंगे 11,000 रुपीज में। लेकिन पहले बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स की। प्राइस के हिसाब से इसमें अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिलती है और इसमें डॉल्बी ऑडियो और DTS HD का सपोर्ट भी मिलता है, लेकिन इस टीवी में HDR support नहीं मिलता। फिर भी जिस प्राइस सेगमेंट में ये टीवी आता है उस हिसाब से ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप इसे चेक कर सकते हैं। best 32 inch tv की हमारी लिस्ट में नंबर 4 पे आता है वन प्लस का ये टीवी। ये टीवी बहुत ही स्लिम बेजल के साथ आता है, ऑलमोस्ट ना के बराबर बेजल्स हैं, प्लास्टिक के फ्रेम मिलते हैं और प्लास्टिक के ही स्टैंड्स दिए गए हैं। ओवरऑल टीवी की लुक अच्छी मिलती है। इस टीवी के अंदर आपको वीए पैनल मिलता है और इसकी पीक HDR brightness आती है अप्रॉक्स 200 निट्स के आसपास। इसमें आपको वन प्लस का गामा इंजन का सपोर्ट मिलता है और ये 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस में आपको दो HDMI पोर्ट्स मिलते हैं, जिनमें से एक ARC port है। इसके अलावा दो USB port, Ethernet port और डुअल बैंड वाईफाई का भी सपोर्ट मिलता है। ऑडियो क्वालिटी की बात की जाए तो इस टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं जो डॉल्बी ऑडियो और डॉल्बी एटमॉस को भी सपोर्ट करते हैं, जिनसे आपको एक डिसेंट ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। Coming to the software part of this TV, ये एक एंड्रॉइड टीवी है जिसमें आपको Android 11 out of the box देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको auto low latency mode, Google Assistant, Chromecast and Miracast का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इस टीवी में H D R ten, H D R ten plus और एच एल जी की डिकोडिंग मिलती है, जिससे आपको इस टीवी में अच्छा एच डी आर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसमें एच डी चैनल बहुत अच्छे से प्ले होते हैं और इसकी पिक्चर क्वालिटी कहीं से भी कम नहीं लगती। थोड़े बहुत पंची कलर्स मिलते हैं और ज्यादातर लोगों को यही पसंद आते हैं। वन प्लस की इस टीवी पे आपको वन ईयर की वारंटी मिलती है और ये TV one G B RAM and eight G B storage के साथ आता है, जिसे आप इस समय खरीद पाएंगे thirteen thousand five hundred rupees में। अब बारी आती है इसके प्रोज एंड कॉन्स की। ये एक अच्छा टीवी है जिसमें आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ अच्छी ऑडियो क्वालिटी भी मिलती है। आपको इसमें हाई डायनेमिक रेंज का भी सपोर्ट मिलता है और गामा इंजन की वजह से इसका कलर ऑप्टिमाइजेशन भी ठीक ठाक है। लेकिन इस टीवी का प्राइस मुझे थोड़ा सा ज्यादा लगा। अगर ये टीवी बारह हजार या साढ़े बारह हजार तक मिलता है तब ये एक अच्छा ऑप्शन है। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप इसे चेक कर सकते हैं। best 32 inch TV की हमारी लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है रेडमी का फायर टीवी। रेडमी का ये टीवी ऑलमोस्ट बेजल लेस डिजाइन के साथ आता है जो मेटल का बना है, लेकिन बॉडी और स्टैंड्स प्लास्टिक के मिलते हैं। तीनों साइड से बेजल का डिजाइन बहुत ही स्लिम रखने की वजह से एक प्रीमियम लुक देखने को मिलती है। ये TV 8 bit F R C V A D L E D panel के साथ आता है, जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस आती है अप्रॉक्स 280 निट्स के आसपास। कलर को ऑप्टिमाइज करने के लिए इसमें Xiaomi का विविड पिक्चर इंजन यूज किया गया है और इस टीवी में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस में आपको दो एच डी एम आई पोर्ट्स मिलते हैं, जिनमें से एक ए आर सी पोर्ट है। इसके अलावा दो U S B port, Ethernet port, dual band WiFi और ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट मिलता है। ऑडियो क्वालिटी की बात की जाए तो इसमें आपको 20 वॉट्स के स्पीकर्स मिलते हैं जो डॉल्बी ऑडियो और डी टी एस एच डी के सपोर्ट के साथ आते हैं, जिनसे आपको अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। ऐसे स्पीकर से आपको सिनेमैटिक एक्सपीरियंस की उम्मीद तो बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। हाँ, डायलॉग की क्लियरिटी आपको अच्छी मिल जाती है। Coming to the software part of this TV, इस टीवी में आपको लेटेस्ट फायर ओएस मिलता है। फायर ओएस Amazon की ओर से डेवलप किया हुआ एक लाइट ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसकी वजह से ओएस लैग नहीं होता। ये TV Alexa enabled voice remote के साथ आता है और इसके अलावा आपको इसमें मीराकास्ट एंड एप्पल एयरप्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एस डी और एच डी दोनों चैनल के साथ ये टीवी काफी अच्छा परफॉर्म करता है। विविड कलर्स देखने को मिलते हैं और हालांकि इसमें एच डी आर की डिकोडिंग नहीं है, फिर भी प्राइम वीडियो और डॉल्बी विजन कंटेंट को भी ये टीवी बहुत अच्छे से प्ले करता है। थोड़े बहुत सेचुरेटेड कलर्स मिलते हैं, लेकिन कहीं से भी वो खराब नहीं दिखते हैं। रेडमी के इस टीवी पे आपको वन ईयर की वारंटी मिलती है and additional one year warranty also applicable on the panel. ये TV one G B RAM and eight G B storage के साथ आता है, जिसे आप इस समय खरीद पाएंगे eleven thousand five hundred rupees में।
ये अभी का प्राइस है, प्राइस हमेशा चेंज होते रहते हैं, इसलिए मैंने सभी टीवीज के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप वहां से इनके करेंट प्राइस को चेक कर सकते हैं। लेकिन पहले बात करते हैं इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स की। इस टीवी का पैनल बहुत ब्राइट है, आपको इसमें अच्छे कलर्स और वीए पैनल होने की वजह से अच्छे ब्लैक्स तो मिलते ही हैं, साथ ही ब्राइट पैनल होने के कारण ये टीवी एचडीआर कंटेंट के साथ भी बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। अगर कॉन्स की बात की जाए तो चूंकि ये वीए पैनल है इसलिए इस टीवी के व्यूइंग एंगल्स उतने अच्छे नहीं हैं। एक्सट्रीम साइड पे आपको 20 टू 25% कलर लॉस देखने को मिल सकता है और ये इस टीवी का नहीं, ऑलमोस्ट सभी वीए पैनल वाले टीवी के साथ ये प्रॉब्लम होता ही है। अगर आपको टीवी बेडरूम में लगाना है या फिर डार्क रूम में लगाना है फिर आपको कुछ और सोचने की जरूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां इसके लिंक दिए हैं मैंने। Best 32 inch TV के हमारी लिस्ट में नंबर टू पे आता है एसर का क्यूलेड टीवी। इस टीवी में आपको ना के बराबर बेजल्स मिलते हैं, silver metallic lower bezel and legs TV के लुक को इनहेंस करके एक एलिगेंट लुक देते हैं। एसर का ये टीवी क्यूलेड पैनल के साथ आता है और इसकी पीक एचडीआर ब्राइटनेस आती है अप्रोक्स 200 निट्स के आसपास। इसके अलावा इसमें इंटेलिजेंट फ्रेम स्टेबलाइजेशन इंजन का यूज करा गया है और ये 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस में आपको दो एचडीएमआई पोर्ट्स मिलते हैं, जिनमें से एक एआरसी पोर्ट है। दो USB port, dual band WiFi और ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट मिलता है। Coming to the audio part of this TV, इस टीवी में आपको 30 वाट के स्पीकर्स मिलते हैं जो Dolby Atmos and hi fi audio को भी सपोर्ट करते हैं। डॉल्बी एटमॉस की वजह से आपको थोड़ा बहुत सिनेमैटिक एक्सपीरियंस मिलता है और हाई फाई ऑडियो की वजह से डायलॉग की क्लियरिटी अच्छी मिलती है। बाकी 30 वाट के स्पीकर्स हैं, ज्यादा लाउड या ज्यादा बेस का एक्सपेक्टेशन आपको नहीं रखना चाहिए। अब बढ़ते हैं सॉफ्टवेयर की ओर। ये एक एंड्रॉइड टीवी है जिसमें आपको Google operating system out of the box देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको इसमें voice enabled smart remote, built in Chromecast and Google Assistant का भी सपोर्ट मिलता है। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो चूंकि ये क्यूलेड पैनल है और इसकी ब्राइटनेस भी अच्छी है, जिसकी वजह से आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। ब्लैक्स अच्छे मिलते हैं, अच्छे कलर्स मिलते हैं, थोड़ा बहुत नेचुरल कलर प्रोफाइल देखने को मिलता है। एसर की इस टीवी पे आपको टू इयर्स की वारंटी मिलती है और ये TV 1.5 GB RAM and 16 GB storage के साथ आता है, जिसे आप इस समय खरीद पाएंगे फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में। और अब बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स की। इतने कम प्राइस में क्यूलेड पैनल मिल रहा है जो कि अच्छी बात है। इसका एचडी चैनल का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। एच डी आर टेन का सपोर्ट होने की वजह से प्राइम वीडियो को भी ये टीवी अच्छे से प्ले करता है और इसकी ऑडियो क्वालिटी भी प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक है। लेकिन इस टीवी में H D R ten plus, H L G और डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं मिलता। हालांकि प्राइस के हिसाब से ये एक्सपेक्टेशन रखना ज्यादा है। 32 इंच की कैटेगरी में ये एक बहुत अच्छा टीवी है, आप बिना किसी सेकंड थॉट के इस टीवी को कंसीडर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है मैंने। Best 32 inch TV के हमारी लिस्ट में नंबर वन पे टॉप करने वाला टीवी है एलजी का एल Model. Almost bezel less design है, प्लास्टिक स्टैंड है, पूरी बॉडी पॉलीकार्बोनेट की है। पिछले साल तक के मॉडल की तुलना में टीवी के लुक को काफी इंप्रूव किया गया है। इस टीवी के अंदर आपको आईपीएस डीलेट पैनल देखने को मिलेगा और इसकी पीक एचडीआर ब्राइटनेस आती है अप्रॉक्स 240 निट्स के आसपास। एलजी की इस टीवी में आपको HDR10 और HLG की डिकोडिंग मिलती है और ये टीवी एक्टिव HDR के सपोर्ट के साथ आता है, जिसकी वजह से आपको ज्यादा डिटेल्स देखने को मिलते हैं। कनेक्टिविटी ऑप्शंस में थ्री HDMI ports दिए गए हैं, जिनमें से एक EARC port है, दो USB port, Ethernet port, WiFi और ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट मिलता है। ऑडियो क्वालिटी की बात की जाए तो 16 वाट्स के 2.0 चैनल स्पीकर्स मिलते हैं, जो AI sound यानी वर्चुअल सराउंड साउंड सिस्टम के साथ आते हैं, जिनसे आपको डायलॉग की क्लियरिटी बहुत अच्छी मिलती है। ओवरऑल ठीक ठाक ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। Coming to the software part, LG के सभी टीवी की तरह इस टीवी में भी आपको वेब ओएस मिलता है, जो LG का खुद का डेवलप किया हुआ लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके अलावा आपको इसमें Apple AirPlay, Chromecast, Google Home और एलेक्सा का भी सपोर्ट मिलता है। इसके अंदर गेम ऑप्टिमाइजर भी दिया गया है, जिससे आप थोड़ा बहुत गेमिंग का भी मजा ले सकते हैं। इस टीवी में एक powerful processor Alpha 5 AI generation 5 picture processor का यूज करा गया है, जिससे आपको जबरदस्त पिक्चर क्वालिटी मिलती है। मोस्टली एक्यूरेट कलर्स या यूं कहें नेचुरल कलर प्रोफाइल देखने को मिलता है। LG के इस टीवी पे आपको वन ईयर की वारंटी मिलती है and additional one year warranty also applicable on the panel. ये TV 1.5 GB RAM and 8 GB storage के साथ आता है, जिसे आप इस समय खरीद पाएंगे 15000 रुपीज में। अब बढ़ते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स की ओर। इसका कलर इंजन, इसका HDR10 performance, brightness optimization सभी ऑप्शन है। अगर आप एक कैजुअल गेमर हैं और आपका बजट 15,000 के आसपास है तो ये टीवी आपके लिए है, क्योंकि इसमें एडवांस्ड गेमिंग टेक्नोलॉजी दी गई है। अगर कॉन्स की बात करें तो आपको इस टीवी के साथ बॉक्स में मैजिक रिमोट नहीं मिलता, जो पिछले साल तक के मॉडल के साथ मिलता था। हालांकि आप इसे अलग से खरीद सकते हैं, लेकिन फिर भी LG को इसे बॉक्स के साथ ही प्रोवाइड करनी चाहिए थी, इसलिए मेरे अकॉर्डिंग ये कॉन है। अगर आपके लिए नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप इसे बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। दोस्तों, बाकी वीडियो की तुलना में टीवी का वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। इतने सारे टीवीज को कंपेयर करना, डिटेल्ड एनालिसिस करना, हमेशा ये ध्यान रखना कि गलती से भी आपको मेरे द्वारा कोई बेकार टीवी ना रिकमेंड हो जाए। लेकिन इतनी मेहनत हम करते क्यों हैं? इतनी मेहनत हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें उम्मीद होता है कि आप जब भी अपनी खरीदारी को पूरा करेंगे, डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे लिंक को जरूर यूज करेंगे, जिससे आपका प्राइस तो एक रुपया भी चेंज नहीं होता, लेकिन हमारी थोड़ी सी फाइनेंशियली मदद हो जाती है और आपका यही सपोर्ट हमें मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहें। प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। इसके बाद भी यदि आपका कोई डाउट या सवाल हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिए। और यदि आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो और इस वीडियो से आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी बहुत हेल्प होगी। तो मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो में। Thanks for watching.